नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NJP इंडिया पर। मैं हूं आपके साथ कोमल राव। पंचकुला में शुक्रवार यानी आज सरपंचों के आंदोलन का तीसरा दिन है। सरपंचों के आंदोलन को देखते हुए अब एक सवाल बार-बार उठ रहा है कि क्या यहाँ पर महिला सरपंच नहीं है, क्योंकि इस बार हरियाणा में 50% आरक्षण महिलाओं को दिया गया है, यानी कि सरपंच पदों पर 50% महिला चुनकर आई है, लेकिन धरने पर ऐसा कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा। तो क्या यह मान लिया जाए कि महिला सरपंचों को सरकार के ई टेंडरिंग से कोई दिक्कत नहीं है? इस सवाल को जैसे ही धरना स्थल पर सरपंचों के सामने उठाया गया तो वह तुरंत बचाव की मुद्रा में आ गए। एक व्यक्ति ने खुद को महिला सरपंच का पति बताते हुए कहा कि वह धरने पर क्यों आएगी, हम आए हैं ना। तो उनसे पूछा गया कि आप क्यों सर, आप तो सरपंच नहीं हैं। तो उन्होंने कहा कि क्या हुआ, उनका पति तो हूँ, वह क्यों आएगी धरने पर, यह काम तो पुरुषों का है, इसलिए हम आए हैं। हम भी सरकार की इस नीति का विरोध अपनी सरपंच पत्नी के प्रतिनिधि के तौर पर ही कर रहे हैं। धरने पर मौजूद महिला सरपंच एसोसिएशन की राष्ट्रीय अध्यक्ष और सरपंच एसोसिएशन की प्रदेश उपाध्यक्ष सिरसा जिले के संतोष बेनीवाल से जब यही सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि महिलाओं को घर के बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, इसलिए वो यहाँ पर नहीं आ सकती। इस बात के बचाव में वो उदाहरण देते हुए कहती हैं कि वह खुद यहाँ पर आई हैं क्योंकि उन पर इस तरह की पारिवारिक बंदिश नहीं है। यह स्थिति सभी महिला सरपंचों के साथ नहीं है। ज़्यादातर महिला सरपंच युवा हैं, उनके बच्चे हैं, उन्हें वहीं संभालती है, इसलिए उनका धरने पर आना संभव नहीं हो पा रहा। वह दावा करती है कि महिला सरपंच भी इस मामले में उनके साथ है, वो भी सरकार के ई टेंडरिंग फैसले का विरोध कर रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि महिला सरपंच हो या पुरुष सरपंच, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, यह पंचायत प्रतिनिधियों के साथ गलत हो रहा है, इसलिए सब एकजुट हैं। आगे इसी चर्चा में महिला सरपंचों के धरने से दूर रहने के सवाल पर पंजाब व हरियाणा हाईकोर्ट की एडवोकेट आरती अग्रवाल कहती हैं कि भले ही सरकार ने महिलाओं को पंचायत में 50% आरक्षण दे दिया हो, लेकिन हकीकत यह है कि चुनाव महिलाओं के नाम पर उनके पति, भाई या बेटे ही लड़ते हैं। यहाँ धरने पर आना तो दूर की बात है, महिला सरपंच अपनी मर्जी से पंचायत की बैठक तक में नहीं जा सकती, उनसे तो बस पंचायती कार्यवाही पर साइन कराए जाते हैं। ऐसा ही पिछली बार हुआ था और लगता है ऐसा ही इस बार हो रहा है। महिलाओं में राजनीतिक समझ विकसित होने में अभी वक्त लगेगा। क्या महिला सरपंच सरकार की ई टेंडरिंग पॉलिसी से खुश है या नहीं? इस सवाल पर उनके प्रतिनिधियों ने बताया कि महिला सरपंच भी ई टेंडरिंग के फैसले से नाखुश हैं, वो भी इसका विरोध कर रही हैं, तभी हम उनके बदले यहाँ आए हैं। अब सवाल उठता है कि यदि महिला विरोध में है तो उन्हें स्वयं अपना विरोध दर्ज कराना चाहिए, कम से कम उन्हें खुलकर अपनी बात रखने का मौका तो मिलना चाहिए। धरने पर कुछ समय के लिए तो वह आ सकती हैं यदि वह सरकार की इस नीति से नाखुश हैं, लेकिन इस तरह के सवालों का महिलाओं के सरपंच पति कोई जवाब नहीं देना चाहते। वह इस बातचीत से बचते हुए दिखाई देते हैं। पचास प्रतिशत आरक्षण होने के बाद भी धरने की तस्वीर कुछ हो रही है, वहां पर कुछ ही महिलाएं दिखाई दे रही हैं।